नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरे Jago Shanti Rasoi में। दोस्तों, आज के खाने में मैं बनाने जा रही हूँ दाल चावल और भिंडी का भुजिया। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार सौ ग्राम भिंडी लिया है और इन्हें अच्छे से वॉश करके और सूखे कपड़े से पोंछ लिया है और अब हम छोटे-छोटे टुकड़ों में पीसेस में कट करेंगे। यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ाई है और इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे लंबे स्लाइसेस में कटे हुए प्याज। प्याज को थोड़ी देर भून लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे हरी मिर्च और इन्हें भी थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे कटी हुई भिंडी। भिंडी डालने के बाद फ्लेम को हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर हम दो से तीन मिनट पहले भून लेते हैं। उसके बाद हम डालेंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर आप अपना सब्जी के अनुसार ही डालें, जितना में हमारे सब्जी का कलर अच्छा आ जाए। उसके बाद हम एक से दो मिनट भुनेंगे। उसके बाद हम नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने स्वाद अनुसार नमक डाला है, स्वाद अनुसार या आधा चम्मच नमक डाला है। और अब हम भिंडी को ढक कर कुक करेंगे, यानी कि बीच-बीच में चलाते रहेंगे और चार से पाँच मिनट में हमारे भुजिया जो है वो भुनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आसान तरीक़ा से हमने भिंडी का भुजिया बनाया है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी लगते हैं। अगर आज का मेरा लंच पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।